हेलो विर्वों स्वारे करते हैं आपका अपने YouTube चैनल कोड कर लो पर आप सोल करेंगे जिव जी के प्रोडम दाद ए तो सबसे पहले अपनी प्रोडम पढ़ेंगे फिर इसके प्रोड रहो सेको करेंगे दुन लेगन में कोड c++ में और जाव में भी ठीक है जी तो प्रवन हो अपने पास ट्री से रिलेटिल है उसकी स्टेटमेंट पढ़ेंगे मिडियम लेवल की है चो लोजी स्टेटमेंट की थरव अपना चलते हैं गिवन है बाइंड नोट्स ठीक है जी बिल्कुल आपको गीवन है वह अपने को देखना है तो क्या करते हैं वाइट वोड़ की तरफ चलते हैं एक लिखते हैं ठीक है बड़े ही अच्छे तरीके से कर रहे हैं इस कोस्टन को अपना हम ठीक है तो वाइट बोड़ की तरफ अपने चलते हैं देखो जी हम क्या करते हैं बिल्कुल सा एक ठीक है ज्यादा कॉंप्लिकेट नहीं करते हैं ठीक हो क्योंकि जो अप्रोच इसमें लग जाएगी वही मुश्किल वाले में लग जाएगी ठीक है जीतना मुश्किल से मुश्किल बना लो अप्रोच आपको इसमें ही समझा जाएगी ठीक है ठीक है जी हम कह लेते हैं कि यार हमें नोड गिवन है 5 और 6 ठीक है एक वैल्यू 5 एक वैल्यू 6 ठीक है आपको इन इसमें किसी को दिक्तत वाली बात नहीं है ठीक है जी डिस्टेंस आफोर ठीक है अब उसको find कैसे करें ठीक है यह question आपने पास find कैसे करें अब आप कुछ ऐसा तो करने सकते कि आप 5 पर आजाओ फिर 2 पर चले जाओ फिर फिर एक पर चले जाओ फिर 3 पर चले जाओ कुछ इसरह से तो आप ट्रेवर से अपने सिंपल तरीके से नहीं कर सकते ठीक है उसके लिए तो आपको बहुत ही मत्था पचाहिए करने पड़ेगी पैरंट स्टोर करने पड़ेंगे ठीक है तो वह अपने को करने के अफशकता सुचेंगे अब देखो हमारा जो डिस्टैंस है वो में कहां से निकलेगा अभी देखो कुछ ऐसा ड्रीपी हो सकता है आपने पास एका आपको अपना दो करो क्या कोई लेना देना है नहीं मतलब जो में अपना लेना देना है वह इस नोड का है बाई मतलब जो और तो अड चेखना जो दुनों में same आ रहा हूँ ठीक है यहां से देखो की में ज़े शीम और यह इसका भी same है ठीक है एशी चीज आपने इपने को देखने है आई उस से अपने को क्या मिलेगा देखो कर दोट्यों अगर आप वह चाहसा भी तो केस हो सकता है कि आपको 5 कह दिया और यहां पर एक 6 लगा दिया और आपको से करके 6 दिस्टांस निकाल ले न थीक है अगर आप देखो 1 से 5 कर डिस्टेंस कर दो निस सी कर दिस्टेंस दो दो प्लस दो चार अंसर आ गया बिल्कूल चाहरा वह ठीक है तो मतलब भई अपने को यह find करना है जिस तरह से वहाना मतलब जहां से सेम अपने connected है ठीक है अब वो कैसे find करें ठीक है वो कैसे find करें चलो जी अग्गे चलते हैं अपने थोड़ा सा ठीक है एक दो टीन चार पांच शे सात ठीक है और क्या कुछ ले सकते हैं क्या चलो इस वार नग्जम्पल में वही है ठीक है अपने जिसटेंस करना है इसमें अपनी कॉमन कॉंसी आईगी जैसे उधर वान आई थी इधर आई कि अपनी 3 ठीक है 3 हमें फाइंड करेंगे आप देखो find कैसे करेंगे सबसे पहले हम कोई सी भी ट्रावरसल आप यूज कर लो in order, pre-order, post-order as your wish ठीक है उससे कोई लेना देना निया अपने को हमें simple क्या find करना है भाई 6 का path root से ठीक है ये बात आपको अभी समझ मैंगी 6 का path root से क्या बनेगा 1, 3, 6 6 का path root से बना 1, 3, 6 ठीक है भाई को दिक्कत नहीं है उसके बाद हमें क्या find करना है 7 का path मतलब A और B दुनों का path root से find कर लेना है ठीक है 6 का बनाता 1, 3, 6 7 का क्या बनेगा 1, 3, 7 क्या अब आप ये path find करने के बाद अब आप नहीं नहीं बता सकते कि कौन सा point से जाके मेरे अलग-अलग हो रहे हैं कहां तक मेरा same है यहां तक तो मेरा same है और मतलब ये वाली जो node है वो मेरी main node है मतलब अगर आपने दुनों का path find कर लिया उसको store कर लिया जहां पर आपका आकर difference आ रहा है उससे पिछली node तो आपकी मतलब दुनों की same हुई अगर दुनों की पिछली node same हुई और आपके पास ये node present है ये node तो आपके पास present होगे आप store करके रखोगे इस से आप इसका distance न क्या करूंगा एक function बनाऊंगा उसमें इसको pass कर दूँगा traverse करूंगा ठीक है जब मैं 6 पर आजाओंगा तो distance एक प्लस करता चलूँगा ठीक है फिर इधर मैं 7 पर आउंगा ऐसे ही फिर 7 का distance प्लस करता चलूँगा ऐसे आपना दुनों का distance प्लस करके answer return करूँगा ठीक है क्या आपको वो करनी की भीयव सकता है क्योंकि छब आप इसको store कर चुके हो तो भाई आप सारी चिज़े store कर चुकह दिस्टेंस ब्याश्य है आप पर Hermana 9 , 2019 आपको सिंपल क्या करना है आपको पता है 1 3 6では 1 3 7 आपके पास 2 चीजुडे हैं यह index और distance कितना बना last chapter क्योंकि last में मेरे कुझे कुछीど ऊब पढ़े होंगी में मेरे को चाहिए छेयर साथ ऩी यह distance कितना बना one ये distance कितना बना एक बास यह 0 बात खतम ठीक है तो यह simple का हम अपना कर रहे होंगे तो हम simple क्या करेंगे सबसे पब एक help function बनाएंगे उसमें अपना route को बेज़ेंगे traverse करेंगे जैसे ए पर अत्य है एक past store करने के लिए एक वेक्टर लेके चलेंगे जैसे ए पर अत्य है प्लाइक कब चbir करेंगे ठीक है उसके बाद प्लू र ultimate को ट्रेवर करेंगे जहां तक वह सेम है जैसे ही हमें वह प्वेश्चे azimht come dic स्ड़न क uk य styl G 대해क करतेंगे बात करेंगे रूट कर रहे होंगे इसकी टाइम सबसे पहले में करते हैं अब देखो मेरे बाइयो सबसे पहले तो मेरे को एक ऐसा वेक्ट बनाना है जो मेरा पाथ को स्टोर करता चले ठीक है current path current path जो भी है उसको store करेगा एक मेरा path of a को store करेगा एक path of b को store करेगा बिल्गल simple इसमें कोई किसी प्रकार का doubt नहीं होना चाहिए ठीक है फिर मैं क्या करूँगा help function कोल करूँगा जिसमें मेरी root जाएगी जिसमें मेरा current path जाएगा जिसमें मेरा path of a बिल्गल ठीक है हम आजाते है अपना recursive goal पे void help node star root यहाँ पर मेरा by reference आएगा सब कुछ क्योंकि मेरे को नीचे वाले function में भी effect करनी है भाई चीज़े ठीक है current path comma vector of int path of a and vector पर इसको करते है और यह परिशान करते है तो इसमें ठीक है यहाँ पर सब से बले reference भी लगा जाते है साथ साथ कहीं हम बाद में भूल जे ठीक है vector of int अभे भाई भाई क्या करता है vector of int path of b, int a, int b ठीक है इतना काम हुआ अगर node होती है null simple return दिमाग लगाना ही नहीं ठीक है फिर जिस current node पर है वो मतलब path में आएगी अगर वो path में आएगी तो current path में उसको push कर दो ठीक है root का data push कर दिया अगर root का data equal equal हो जाता है a इसका मतलब मैं a पर पहुंच गया a पर पहुंच गया a तक का path मेरा को मिल चुक है वो किसके अंदर store है current path के अंदर तो path of a क्या हो जाएगा बाई path of a हो जाएगा current path a का path मिल गया अगर आसा होता है कि मैं b पर पहुंच गया तो मतलब मेरा path of b हो जाएगा current path current path तो वह पहुंच जाएगा जब वो a पहुंच तो a का path दे देगा b पहुंच तो b का path दे देगा चलो जी help of root, current path path of a path of b then एक second यहाँ पर path आएगा ठीक है then we have a and b ठीक है अब root के left पर इससे चले जाएगे ठीक है alt, shift, down arrow दबाऊगे तो उपर वला नीचे copy हो जाएगी ठीक है यह right पर चले गए अब यह by reference है जिस node का का निमट चुका है जिससे वापिस आ चुके है उसको इसमें से remove भी कर देना है वरना यह तो ट्रीक सारी node अपने अंदर store कर लेगा ठीक है हमें जिससे remove जिससे वापिस आ चुके है जिससे पाथ नहीं मिला यह जिससे path मिलके हम वापिस आ चुके हैं उसका अग्य कोई काम नहीं बचा ठीक है उसको इसलिए करते है remove मेरे पास path of a बी आ चुका है path of b बी आ चुका है now what we will do हम क्या करेंगे बिल्कुल simple एक काम क्या करते हैं int i equal to 0 comma j equal to 0 ठीक है while ठीक है इसको थोड़ा सा पलना निचे किस करते हैं यार ठीक है जब तक मेरा i चलेगा path a के लिए उसके size से less है and j is less than path b dot size ठीक है जब तक उससे less है तब तक ठीक है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है if अगर आसा होता है path of a of i is not equal to path of b of j नहीं equal होता तो break अमार के बाहर आज़ा हाँ हाँ हमें वह difference वाला point मिल चुका है i++ j++ ठीक है अब वह difference वाला point मिल चुका है अब देखो हलका सग्य चलते हैं अपना थोड़ा साब को बिदा देता हूं 1 3 6 1 3 7 इस तरह से होगा इस point पर आपका आके क्या लगेगी break लगेगी break लगेगी आप बाहर आओगे index क्या है 2 index क्या है 2 size क्या आपका size क्या आपका 3 2णों का 3 ठीक है तो आपको simple क्या करना है 3 size minus 2 एक एक तो difference है ना एक एक difference है plus यह का indicate कर रहा है a का size path a का size 3 minus 2 यह क्या है i यह क्या है path b का size यह क्या है ठीक है तो path a का size minus i यह j है sorry path b का size minus j इन सब को plus करके return कर तो आपका answer आगया ठीक है चलो जी हमें simple क्या करना है return return path a dot size minus i plus path b dot size minus j ठीक है चला के देखते हैं इसको पहले यह फाल तुगा space जो हमने code उपर खिसकाने के लिए लगाया था भाई इसको रिमोव करते हैं एक बार run करते हैं वो सकता कुछ गलस लिख दिया हो ठीक है फिर भी देख लिखते हैं अपना ते चल रहा वाई submit करते हैं एक बार से बैटन में Java code लिखा हो भी आपको शो करता हूं एक बार अगर यह करते हैं तो यह वह सम्मिट चलते हैं अपने जावा कोड की तरफ यह रजी अपना सेम जावा कोड अपना तीन जैसे वेक्टर थे यहां पर है रिलिष्ट बना दी हैल फंक्शन कोल कर दिया उसमें सिंपल क्या करें जिस भी नोड पर आते गए उसको अपना पाथ में पूट करते गए उसके जाटा को अगर ए पर आ जाकते हैं तो ए का पाथ ले लिया बी पर आ जाकते हैं तो बी का पाथ ले लिया ठीक है अपने लेफ्ट और राइट कोल करते चले चले गए सिंपल और इस नोड का काम निमटता चला गए उसको रिमूव भी करते चले गए उसके बाद आए सेम देख लिए सेम पात कितना है जहां से मतलब अपनी अलग-अलग हो रही है वहां उस पॉइंट पर आए ठीक है वो साइज माइनस वह पॉइंट साइज माइनस वह पॉइंट दौनों में से बी और ए में से दौनों को एड़ करके अपना रिटन कर दिया ठीक है टोडल लिस्टेंस अपने पास आ चुका है एक बार इसको पहले रन कर लेते हैं हो सकता कुछ आगे पिछे लिखा गया ओ ठीक है करें एक बार सही है एक बार सम्मीट करते हैं इसको भी कि अधिकर दोनों को लिंक आपको डिस्क्रिप्शिन न मिल जाएगा किसी पर करका डावट याट रहर कमें सेक्षण ने पूछ सकते हो वीडियो चले कि लिए लाइक से इसक्राइब भी कर सकते हो मिलते हैं आप से अ आदने वाद